जब इस वीडियो में Java program बनाने वाले हैं कैसे हम चेक कर सकते हमारी string जो है start हो रही को specific word से जैसे हमने कोई string दी Hello How are you? So हमें पता करना है इसमें जो पहला word है जो भी string का जैसे इसमें Hello है वो हमारे given word से match करता नहीं तो इसे कैसे implement करेंगे चलते हैं VS code में यहां पर Java की file बना लेते हैं तो मैंने इसका नाम रखा string start match.java program पर हमारे यहां से हमारा main function तो हमें दो string चाहिए होंगी यहां पर जैसे पहली तो हमारी string होगी जो हम इंपूट करेंगे दूसरी string find out करना वो वर्ड हमारा हमारा जो वर्ड हमें find out करना वह यह नहीं है तो सबसे पहले हम यहां पर scanner class यहां पर input कर लेंगे और यहां पर import करेंगे अमारी scanner class को तो simple यहां पर लिखेंगे इंपोर्ट java.util.scanner यहां पर हमारी class कर लेंगे import नाव अब हमें जो string variables चाहिए होंगे strings को store करेंगे तो हम यहां पर हम बेसिकली साथ साथ में लेंगे तो यहां पर सबसे पहले हम डिस्प्ले करते हैं मैसेज system.out.println लिखेंगे प्रिंट एंटर string यहां पर हमने message डिस्प्ले कर स्ट्रिंग यहां पर एक स्ट्रिंग वेरेबल लेंगे str and हमारे scanner class के object से इसमें input करा लेंगे sc.next line नाव हम next message डिस्प्ले करेंगे एंटर वर्ड जो भी उसे वर्ड डालना होगा जो हमें scan करना है और उसमें सो यहां पर हम एक और हम स्ट्रिंग वेरेबल लेंगे जिसमें str2 ले लिए मैंने इसमें input कर लेंगे हम हमारे scanner class के object से स्ट.next हमने दो स्ट्रिंग को इंपूट करा लिया पहली तो स्ट्रिंग होगी लाइक यहां पर दीवी एलो आवार्यों एंड दूसरी स्ट्रिंग में हम पास करेंगे जो वैल्यों में हम यहां पर लगाएंगे str.start with method को call करेंगे एंड यहां पर पास कर देंगे str2 से कि यह str2 जो में string है जो भी string जी होगी जैसे मैंने दे दी हैलो पहला वर्ड जो पहला वर्ड होगा वह स्टार्ट हो रहा है str1 के अंदर या नहीं हो रहा है तो अगर स्टार्ट हो रहा होगा तो रिटन कर देगा true वरना false तो हमारा start with function जो basically हमारी boolean values को रिटन करते हैं सो अभी से करते हैं compile and run नाव यहां पर बोल रहें एंटर स्ट्रिंग तो हमने जैसे स्ट्रिंग थी हमारी विक्टॉम इसी स्ट्रिंग को यहां पर एंटर कर लेंगे copy paste कर रहा हूं है यहां पर hello how are you अब यह बोल रहा है word डालना है तो मैंने जैसे डाल दिया hello तो यह return कर रहा है true एंड यहां पर exterminate होगे हमारा true return कर रहा है that means हमारा जो यह hello है यह हमारा पहला word है इस string में नाव इससे दुबार से compile and run करते हैं तो फिर से मैंने इसमें डाली string and इसमें मैंने डाल दिया जैसे hello तो यहां पर बोल रहा है false that means यह return नहीं करता है क्यों false है क्योंकि यहां पर H capital है यहां पर small है तो यह comparison में different इसे recognize कर रहा है तो ज्यादा वीडियो के लिए like करो share करो subscribe करो channel को